गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, क्या हाल है? बढ़िया, मजे में। चलिए आज हम आ गए हैं 36वें दिन पर, general principles and process of isolation of elements, यानी कि सीधी सीधी भाषा में metallurgy. तो आज हम करेंगे metallurgy का टॉपिक, वही नॉर्मल क्विक रिवीजन, लेकिन सारी की सारी चीजें आपके पास हैं, सारे के सारे प्रोसेसेस आपको बताऊंगा, सारी की सारी चीजें आपको बताऊंगा। तो चलिए आज हम मेटलर्जिकल प्रोसेस से स्टार्ट करते हैं और शुरू करते हैं। तो हमारे पास 31 वॉचिंग है और 41 लाइक्स हैं। जल्दी से लाइक्स इंक्रीज कीजिए और हम आगे बढ़ें। चलिए, my name is Anoop Vashisht, MSc Chemistry, University of Delhi, 22 plus years teaching experience, mentored 5 lakh students and teachers. तो बहुत लोगों को पढ़ा चुका हूं, बहुत सारा पढ़ा चुका हूं और AIR rank 1 बना चुका हूं, बहुत सारी AIR ranks बंद हो चुकी हैं। हेलो बेटा, यहां पे कौन कौन है? डेविड सिंह है, दीक्षा ब्रोर है, वाहिद खान है और भूमिका है, ओमपाल सिंह है, ठीक है। चलिए, योगेश है, स्वीट अंतरिक्ष है, बहुत सारे लोग हैं हमारे साथ। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे फटाफट। तो हम बात कर रहे हैं टेलीग्राम ऐप की। टेलीग्राम ऐप पे tinyurl.com/unacademychat, ये थोड़ा सा चेंज हो गया है। यहां पे हमारे पास है tinyurl.com/unacademychat, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए, इसको आप डालिए और हमारे साथ टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे क्या होगा, आपको सारे के सारे जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं उन सब के लिंक्स मिलते चले जाएंगे। So that is what we have. और साथ ही साथ हमारे पास है tinyurl.com/neetmobile। इसमें क्या होगा, इसके अंदर आपको सारे के सारे जितने भी लेक्चर्स हो रहे हैं उन सब के लिंक्स मिल जाएंगे। तो यहां पर आपको पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो जो भी लेक्चर आप देखना चाहें आप आराम से देख पाएंगे। साथ ही साथ Unacademy सब्सक्रिप्शन, Unacademy सब्सक्रिप्शन क्यों लेना चाहिए और क्या है Unacademy सब्सक्रिप्शन इसलिए लेना चाहिए कि इसमें लाइव क्लासेस हैं, इसके अंदर आप एजुकेटर से इंटरेक्ट कर सकते हैं, आप लाइव पोल्स और लीडर बोर्ड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और टेस्ट सीरीज और एनालिसिस में भी। साथ ही साथ जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो है लाइव डाउट क्लियरिंग session, यानी कि आप हमसे अपने सारे के सारे डाउट पूछ सकते हैं और सारे के सारे डाउट वहीं के वहीं क्लियर हो जाएंगे। अच्छा, साथ ही साथ एक और बात है, जब आप हमारे साथ जुड़ते हैं तो आप किसी एक व्यक्ति के साथ नहीं जुड़ते, आप पूरी की पूरी टीम के साथ जुड़ते हैं। टीम में कौन है? सचिन कपूर सर और प्रदीप सर बायोलॉजी के लिए हैं, इंद्रजीत सर और महेंद्र सर फिजिक्स के लिए हैं और मैं केमिस्ट्री के लिए हूं। तो आप हमारे साथ जुड़ जाइएगा, सारे की सारी टीम आपके साथ जुड़ जाएगी। करना क्या होगा, स्टेप 1 ये है, आप Unacademy ऐप को डाउनलोड करेंगे, उसे इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आप उसके अंदर जाएंगे नीट यूजी में, अपने मैनेज गोल्स के अंदर। मैनेज गोल्स में आप नीट यूजी में जाएंगे, फिर उसमें प्लस में जाएंगे। प्लस में जाने पर आपको मिलेगा एक ऑप्शन गेट सब्सक्रिप्शन का। गेट सब्सक्रिप्शन में आपको ऑप्शन मिलेगा 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ का। 1 मंथ किसके लिए है? 2020 वालों के लिए।
12 मंथ किसके लिए है? NEET 2021 वालों के लिए। और 24 मंथ किसके लिए है? 2022 वालों के लिए। और कोड आप यूज करेंगे एवी लाइव। जब एवी लाइव कोड आप यूज करेंगे तो एवी लाइव कोड यूज करने से क्या होगा? एवी लाइव कोड यूज कीजिए, you are going to get 10% discount, you are going to attach with the entire unit. आप पूरी की पूरी टीम के साथ जुड़ेंगे और in addition to getting attach with the entire team आपको मिल जाएगा 10% डिस्काउंट और मुझे, मुझे थोड़ी सी खुशी। तो मेरी खुशी के लिए, थोड़ी सी खुशी के लिए आपको 10% डिस्काउंट तो मिल ही जाएगा। थोड़ी सी खुशी के लिए आप मेरा कोड एवी लाइव यूज कर लीजिएगा। चलिए आ जाते हैं फटाफट अपने काम पर। 45 Days Crash Course, नौ बज के छह मिनट हो चुके हैं और हमारे पास पूरे के पूरे 50 मिनट हैं। तो चलिए जब हम बात करते हैं जनरल प्रिंसिपल्स की, सबसे पहली बात हमारे पास आ जाती है what is meant by the term minerals. Minerals क्या है? Minerals are naturally occurring chemical substance, यानी कि सीधी सी बात है, anything obtained from earth, earth crust is called a mineral. यहां तक कि सॉइल भी एक मिनरल है, मिनरल ऑयल मिनरल है, हमारे पास जो कोल है वो एक मिनरल है, सब कुछ ये जो भी हमें अर्थ क्रस्ट से मिलता है वो एक मिनरल है। Now ore is a naturally occurring solid material, यानी कि ore is a naturally occurring mineral from which a metal or a valuable mineral can be extracted profitably. Profitably सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। हमारे पास बहुत सारे मेटल्स हैं, मेटल्स एंटीक्विटी के जो पहले से पता नहीं इमेमोरियल टाइम से पता है, जैसे gold, copper, silver, lead, tin, iron और मर्करी। ये जो सात मेटल्स हैं, ये सात मेटल बहुत टाइम पहले से पता है, these have been used. अब कुछ एलिमेंट्स हैं जैसे कार्बन हो गया, सल्फर, गोल्ड, नोबल गैसेस, ये फ्री स्टेट में अकर करते हैं, लेकिन बाकी सारे के सारे कंबाइंड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं और सबके एलिमेंट्स कोई ज्यादा है कोई कम है, सारे के सारे बराबर अमाउंट में तो बिल्कुल नहीं है। चलिए हमारे पास 70 वॉचिंग है, 86 नहीं 86 वॉचिंग है, 70 लाइक्स हैं। जल्दी जल्दी इसको 100 लाइक्स में कन्वर्ट कीजिए और हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। अब ये notes आप छोटे-छोटे notes बनाते रहिएगा, वैसे ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपके पास डाउनलोड हो जाएगी, क्लास के एंड में आप पूरी की पूरी डाउनलोड कर लेंगे। मेटल्स में एल्यूमिनियम सबसे ज्यादा अबंडेंट है और थर्ड मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है अर्थ क्रस्ट के अंदर, 80.3% अप्रोक्सीमेटली एल्यूमिनियम है। Iron second most abundant metal है अर्थ क्रस्ट में और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट भी है। किसी मेटल को प्रॉप पर्टिकुलर मेटल को लेने के लिए हमें कुछ मिनरल्स को चाहिए होता है जिसके अंदर मेटल सबसे ज्यादा अमाउंट में है और उसको जो भी हम मिनरल्स ले रहे हैं वो ओर कहलाते हैं। हमारे पास अलग-अलग ओर्स हैं। अच्छा, ये वाला जो टेबल है ये आपको याद करना है, सॉरी टू से, लेकिन याद करना, याद करना पड़ेगा। बॉक्साइट है, बॉक्साइट इज एक्चुअली एल्यूमिनियम का जो बॉक्साइट ओर है, this is the oxide plus hydroxide. Kaolinite ये क्ले है, ये भी हाइड्रोक्साइड और सिलिकेट है।
Haematite, magnetite, siderite, pyrope pyrites, copper pyrites, malachite, cuprite, copper glance, zinc blende, calamine, zincite, ये सारे नाम आपको याद करने हैं क्योंकि ये मैच द फॉलोइंग में भी आ सकते हैं। चलिए, तो दीज आर द ओर्स। अब हमारे पास है metallurgy की जब हम बात करते हैं तो एंटायर साइंटिफिक टेक्नोलॉजी प्रोसेस, यानी कि मेटल को निकालने से लेकर, मेटल नहीं ओर को निकालने से लेकर मेटल के आपकी टेबल तक पहुँचने तक, यूज होने तक पूरा प्रोसेस metallurgy का पार्ट है। तो यहाँ पर जब हम बात करते हैं तो metallurgy के अंदर हमारे पास होता है ओर के बाद। ओर कभी भी प्योर नहीं मिलता, इसके अंदर कंटेमिनेटेड होता है, इसके अंदर अर्थली अनडिजायरेबल मटेरियल्स है जिसे हम सीधी सीधी भाषा में इंप्योरिटीज बोल देते हैं। इंप्योरिटीज को कहा जाता है gangue. So these are called gangue. The impurities present in the ore are termed as gangue. अब metallurgy में कौन-कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व है? Metallurgy में सबसे पहला होता है कंसंट्रेशन ऑफ द ओर, फिर उसके बाद है isolation of the metal from the concentrated ore, और फिर उसके बाद है लास्ट में प्योरिफिकेशन ऑफ द मेटल। तो these are the three steps which are involved in metallurgy. अब उसके बाद हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे concentration of ores. यहां पर जब हम इसके अंदर से अनवांटेड मटेरियल्स को रिमूव करते हैं, सैंड, क्ले, इनको सबको हटाते हैं, तो इसे बोला जाता है ओर कंसंट्रेशन, इसे बोला जाता है ओर ड्रेसिंग, या बोला जाता है ore beneficiation. So that is what we call as the concentration of the ore. सबसे पहला हमारे पास जो कंसंट्रेशन ओर का मेथड है वो है hydraulic washing. Hydraulic washing based होता है on the difference in the density of the ore and the impurity. इसको इसलिए डेंसिटी सेपरेशन भी बोल देते हैं, इसे ग्रेविटी सेपरेशन भी बोलते हैं, इसे लेविगेशन भी बोलते हैं। तरीका बहुत सिंपल है। यहां पे इस इनिशियल कंटेनर के अंदर हम यहां पे ओर डालते हैं और ऊपर से हाई प्रेशर पे पानी डालते हैं। जब हाई प्रेशर पे पानी डालते हैं तो जो इंप्योरिटीज जिनका डेंसिटी ओर के कंपैरिजन में कम है वो आगे मूव कर जाती है। तो यहां पर ये ओ इंप्योरिटीज आगे मूव करती हैं, इंप्योरिटीज तो आगे मूव करती जाती है और यहां पे ट्रैप होता चला जाता है। तो सारी की सारी इंप्योरिटीज यहां पे नीचे आके कलेक्ट हो जाती हैं। ये जो यहां पे स्कीमेटिक डायग्राम है, this is called Wilfley's table, this is called Wilfley's table. तो इस विल्फ्लेस टेबल के अंदर ये सारी की सारी इंप्योरिटीज आगे बढ़ती चली जाती है और ओर पीछे बचता चला जाता है। तो this is how we are able to get the ore. फिर उसके बाद हमारे पास है magnetic separation. क्वाइट ऑब्वियसली ये डिपेंड करता है on the difference in the magnetic properties of the ore and impurity. तो ओर और इंप्योरिटीज की मैग्नेटिक डिफरेंस के ऊपर डिपेंड करता है। और ये यहाँ पे सिर्फ ओर और इंप्योरिटी को सेपरेट करने के लिए यूज नहीं होता, ये यूज हो जाता है टू डिफरेंट ओर्स को सेपरेट करने के लिए भी। कई बार हमारे पास मैग्नेटिक और नॉन मैग्नेटिक ओर्स है, जिनको सेपरेट करने के लिए magnetic separation यूज कर लिया जाता है। बहुत सीधा सा तरीका है, ग्राउंड ओर को इस एक, एक कन्वेयर बेल्ट पे रखा जाता है और यहाँ पे ये मैग्नेटिक रोलर है, जो मैग्नेटिक इंप्योरिटीज हो, जो मैग्नेटिक सब्सटेंस है वो तो पास गिरते हैं और जो नॉन मैग्नेटिक है वो दूर गिर जाते हैं। तो काफी तेज चल रही होती है कन्वेयर बेल्ट, तो जो नॉन मैग्नेटिक है वो बहुत दूर उछल के गिर जाते हैं। So that is what we have is magnetic separation. अब हमारे पास है इलेक्ट्रोस्टैटिक सेपरेशन। जब हम इलेक्ट्रोस्टैटिक सेपरेशन की बात करते हैं तो ये डिपेंड करता है on the difference in the electrical properties of the ore and the impurities. Impurities की बात कर लो या डिफरेंट ओर्स की बात कर लो, यहां पर भी ये डिफरेंट ओर्स को सेपरेट होने के लिए यूज होता है। अब यहां पर हमारे पास दो तरह के ओर्स हैं, पहला कंडक्टिंग और दूसरा नॉन कंडक्टिंग। तो जब हम कंडक्टिंग ओर्स की बात करते हैं तो कंडक्टिंग ओर्स यहां पे इलेक्ट्रिफाइड रोलर के ऊपर जब आते हैं तो कंडक्टिंग ओर्स इससे चार्ज ले लेते हैं। तो जो चार्ज ले लेते हैं तो दे बिकम चार्ज और ये इस इलेक्ट्रिफाइड रोल से दूर हो जाते हैं, रिपेल हो जाते हैं, तो ये दूर जाके गिरते हैं, तो दे फॉल फार अवे। तो ये यहां पर बेटर कंडक्टर्स आगे जाके गिर जाते हैं और जो नॉन कंडक्टर्स होते हैं वो यहां पे पहले गिर जाते हैं। तो इस तरीके से दोनों सेपरेट हो जाते हैं। तो that is how we are able to separate them on the basis of electrical conductivity. फिर हमारे पास आ जाता है froth flotation process. Froth flotation process is based on the wettability. Wettability का मतलब ये हम कहते हैं ना लाइक अट्रैक्ट्स लाइक। तो जब हम लाइक अट्रैक्ट्स लाइक की बात करते हैं तो अगर हमारे पास जैसे कि ओर है, ओर अगर नॉन पोलर है तो वो ऑयल की तरफ अट्रैक्ट होगा, अगर वो पोलर है तो वो पानी की तरफ अट्रैक्ट होगा। जो सिलिका है, मिट्टी है, वो पानी की तरफ अट्रैक्ट होती है और जो ओर है, सल्फाइड ओर्स है, वो ऑयल की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो वो जो झाग बनता है उसके अंदर जो ओर पार्टिकल्स हैं वो ऊपर उस झाग के साथ अटैच हो जाते हैं और फिर वो बाहर निकलते चले जाते हैं। तो ये हमारे पास झाग है, इसके अंदर क्या है, हमारे पास कलेक्टर्स है, पाइन ऑयल है, फैटी एसिड्स है, जैंथेट्स है, जो फ्रॉथ बनाते हैं। फिर फ्रॉथ स्टेबलाइजर है जो कि क्रिसॉल और एनिलीन है, ये इस फ्रॉथ को स्टेबलाइज कर देते हैं। फिर हम डिप्रेसेंट और एक्टिवेटर्स भी यूज करते हैं। डिप्रेसेंट के तौर पे हम यूज करते हैं sodium cyanide, NaCN is used as a depressant, और एक्टिवेटर के तौर पर हम यूज करते हैं कॉपर सल्फेट। तो हम कॉपर सल्फेट को एज एक्टिवेटर यूज कर लेते हैं, सोडियम साइनाइड को एज अ डिप्रेसेंट यूज कर लेते हैं। तो सोडियम, इस तरीके से हम डिफरेंट ओर्स को सेपरेट कर पाते हैं। फिर हम बात करते हैं एक प्रोसेस लीचिंग को। लीचिंग को एक और नाम दिया जा सकता है, इसको नाम दिया जा सकता है सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन।
तो जब हम सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन की बात करते हैं, लीचिंग की बात करते हैं, तो leaching is based on the difference in solubility, ठीक है। तो leaching is based on the difference in the solubility of ore and impurity. तो हमें एक ऐसा सॉल्वेंट चाहिए होता है जिसमें प्रेफरेंशियली ओर या इंप्योरिटी सॉल्युबल हो, जिससे कि हम इन दोनों को सेपरेट कर सकें। तो ये है लीचिंग की बात। तो यहाँ पे जब हम लीचिंग की बात करते हैं तो इसमें आ जाता है एल्यूमिना की लीचिंग फ्रॉम बॉक्साइट। यहाँ पे जब एल्यूमिना की लीचिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे हम सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज कर रहे हैं जिसके अंदर एल्यूमिना सॉल्युबल है। एक बात का ध्यान रखना, इसके अंदर सिलिका भी सॉल्युबल है, लेकिन सिलिका को आसानी से रिमूव कर दिया जाता है। जैसे कि हमारे पास है एल्यूमिना, एल्यूमिना क्या है, बॉक्साइट है हमारे पास, फिर हमारे पास है सिलिका और हमारे पास है आयरन ऑक्साइड। आयरन ऑक्साइड की भी इंप्योरिटी है। तो इनको जब हम सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट करते हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट करने पे एल्यूमिना तो सोडियम मेटा एल्यूमिनेट बना देता है N A L O two, silica इसके अंदर सोडियम सिलिकेट बना देता है N A two S I O three, और ये रिएक्ट नहीं करता। तो इस पहली, सबसे पहले तो आयरन ऑक्साइड सेपरेट हो जाते हैं, फिर इसके अंदर पास की जाती है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड एक स्लाइटली एसिडिक गैस है, तो जब कार्बन डाइऑक्साइड को पास किया जाता है तो ये एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड प्रेसिपिटेट हो जाता है, जबकि सिलिका प्रेसिपिटेट नहीं होता। तो ये नीचे बैठ जाता है, इसको फिर हीट कर देते हैं, इग्नाइट कर देते हैं और हमें एल्यूमिना मिल जाता है। तो ये हमारे पास है Bayer's process of extraction of alumina from bauxite. Clear? हमारे पास 110 लाइक्स हो चुके हैं, 91 पीपल वाचिंग है। जल्दी जल्दी लाइक्स को इंक्रीज कीजिए, 200 लाइक्स फटाफट बना दीजिए, ठीक है। चलिए, थैंक यू लकी, आपने मुझे बोला कि जल्दी जल्दी लाइक ठोके, ठीक है। तो लीचिंग के कुछ और एग्जाम्पल है, इसे बोला जाता है, ये है Mac Arthur Forest cyanide process. This is MacArthur Forest cyanide process. इसके अंदर ये गोल्ड और सिल्वर के लिए यूज होता है। यहाँ पे गोल्ड को अगर हम साइनाइड के साथ रिएक्ट करवा दें, जैसे कि इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है four A U plus eight N A C N plus two H two O plus O two. As such जो गोल्ड है वो आसानी से ऑक्सीडाइज नहीं होता, लेकिन साइनाइड के प्रेजेंस में गोल्ड कॉम्प्लेक्स बना देता है, तो ये ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो हमें मिल जाता है four N A A U C N twice, ठीक है, plus four N A O H. तो ये हमें मिल जाता है इसके प्रोडक्ट के तौर पे। अब ये जो यहाँ पे गोल्ड इसके अंदर कॉम्प्लेक्स बन गया है, इस गोल्ड कॉम्प्लेक्स को निकालने के लिए हम जिंक का यूज करते हैं। तो हमारे पास है four Na Au C N twice plus twice of zinc. तो zinc is the reducing agent here और ये बना देता है two N A two Z N C N four plus four A U. तो यहाँ पर हम इस तरीके से गोल्ड सेपरेट कर लेते हैं। अच्छा, एक बात का ध्यान रखिएगा, यहाँ पे हमें इस लीचिंग प्रोसेस का यूज क्यों करना पड़ा, क्योंकि गोल्ड का अमाउंट ओर्स में बहुत ही कम होता है, तो इतने सारे ओर में से गोल्ड को ये एक्चुअली सेपरेट किया जा रहा है। तो इस तरीके से हम इसे क्रिएट कर पाते हैं। तो that is what we have is leaching. तो लीचिंग का एक्सट्रैक्शन में, एल्यूमिनियम के एक्सट्रैक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। That is what we call as the Bayer's process. अब बात आती है कि हमने ओर को तो सेपरेट कर लिया, उसको प्योरीफाई तो कर लिया, अब हमें मेटल को ओर में से एक्सट्रैक्ट करना है। तो इसको इस ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट करना है जिससे हम रिड्यूस करके मेटल बना सके, और वो फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए वे मोस्टली हम उसको ऑक्साइड में कन्वर्ट करते हैं। तो हमें पहले इसको ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है, फिर ऑक्साइड को रिड्यूस करके मेटल में कन्वर्ट करना है। तो ये दो स्टेप हमारे, हमारे बचे हुए हैं। एक्चुअली तीन स्टेप थे, पहले ओर का एक्सट्रैक्शन, फिर उसके बाद कन्वर्जन टू ऑक्साइड, और फिर अब reduction of the oxide to the metal. Ore को ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। एक है हमारे पास calcination. Calcination वर्ड आया कैल्साइट से, that is the carbonate of calcium. तो कार्बोनेट ऑफ कैल्शियम के थ्रू हमने इसे कैल्श-, इसको कन्वर्ट किया। तो calcination is conversion of calcium carbonate to calcium oxide and carbon dioxide in presence of heat. ठीक है, यहाँ पर इसको इन एब्सेंस ऑफ एयर किया जाता है, लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर में किया जाता है, इतनी सप्लाई की एयर से उतना कि जितना फ्यूल बर्न कर सकते हो उससे ज्यादा नहीं। तो that is what we have as all the calcination. इसमें क्या होता है, इसमें सारा का सारा वोलेटाइल मैटर निकल जाता है और इसके अंदर कार्बोनेट ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाते हैं, हाइड्रोक्साइड ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये कार्बोनेट हाइड्रोक्साइड को ऑक्साइड में कन्वर्ट कर देता है। तो ये पर्पस है calcination का। Calcination के साथ साथ हमारे पास एक दूसरी चीज है रोस्टिंग। रोस्टिंग के अंदर एक रेगुलर सप्लाई ऑफ एयर होती है। फर्क सिर्फ इतना है, यहाँ पर ये यूज होता है सल्फाइड के लिए, इनको ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए। तो सल्फाइड को ऑक्साइड में कन्वर्ट करने के लिए रोस्टिंग यूज हो जाता है। अब एक बात का ध्यान रखना, रोस्टिंग के अंदर भी कार्बोनेट ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाते हैं, carbonate, hydroxide and oxide and sulphide, ये सब कन्वर्ट हो जाते हैं ऑक्साइड में। अब एक बात स्टूडेंट के दिमाग में बहुत आती है और मेरे दिमाग में भी आती थी, वो ये कि जब हम रोस्टिंग से सब कुछ कर सकते हैं तो हम रोस्टिंग ही क्यों नहीं करते। लेकिन इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम ये है, roasting requires more fuel. अच्छा, एक और बात, रोस्टिंग और calcination के अंदर ओर को उसके मेल्टिंग पॉइंट से कम पर हीट किया जाता है। It is heated at a temperature less than melting point, ठीक है। और ये किया जाता है रिवर्बरेटरी फर्नेस में, ठीक है। तो रोस्टिंग और calcination दोनों रिवर्बरेटरी फर्नेस में किए जाते हैं। This is the modern form of reverberatory furnace. बहुत अच्छी डायग्राम तो नहीं है, लेकिन ठीक है, समझ में आ जाता है। अब हमें करना है reduction of the oxide to the metal. Metal को ऑक्साइड को, मेटल ऑक्साइड को मेटल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसके लिए हमें कई चीजों की जरूरत पड़ सकती है। कई बार हमें एक रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत पड़ जाती है, कई बार सिर्फ हीट से भी काम चल जाता है। जैसे कि अगर मान लीजिए हम सिल्वर की बात करें, सिल्वर क्लोराइड की बात करें, सिल्वर क्लोराइड को अगर हम सोडियम कार्बोनेट के साथ ट्रीट कर दें Na2CO3 के साथ, तो यहां पर इसको हीट करने पे ये पहले बन जाता है NaCl में, NaCl में कन्वर्ट होगा, सिल्वर कार्बोनेट बनेगा। ये सिल्वर कार्बोनेट हीट में डिकम्पोज करके बना देता है silver oxide and carbon dioxide. ये सिल्वर ऑक्साइड फर्दर डिकम्पोज करके बना देता है सिल्वर अलॉन्ग विद ऑक्सीजन। तो यहां पर जब हम सिल्वर की बात करते हैं तो सिल्वर के लिए हमें किसी रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं पड़ती, यहां पर उसको सीधा-सीधा हीट करके ही इसको डिकम्पोज किया जा सकता है। इसी तरीके से अगर हम मर्क्यूरिक ऑक्साइड की बात करें, मर्क्यूरिक ऑक्साइड को हीट कर दीजिए, ये मर्करी में और ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो जाएगा। इनफैक्ट एंटोनी लवाइजर ने जब पहली बार ऑक्सीजन को प्रोड्यूस किया था तो वो प्रोड्यूस ही मर्क्यूरिक ऑक्साइड को करके किया था। मर्क्यूरिक ऑक्साइड को हीट करके ही ऑक्सीजन को पहली बार प्रोड्यूस किया था, आइसोलेट किया था उसने। तो ये एक रिएक्शन है। तो यहां पर कुछ मेटल्स के लिए हमें किसी रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं पड़ती। गोल्ड और प्लैटिनम तो हमें वैसे ही प्योर फॉर्म में मिल जाते हैं, एलिमेंटल फॉर्म में मिल जाते हैं। लेकिन अगर हम कुछ और की बात करें तो हमें किसी और ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की जरूरत पड़ जाती है। जैसे कि अगर हम कॉपर की बात करें, कॉपर के अंदर हमारे पास कॉपर सल्फाइड होता है, क्यूप्रस सल्फाइड है। क्यूप्रस सल्फाइड के अंदर यूज किया जाता है ऑटो रिडक्शन, ऑटो रिडक्शन या फिर सेल्फ रिडक्शन। तो कॉपर ऑक्साइड को सबसे पहले ऑक्सीजन के साथ बर्न किया जाता है, जिससे कि two third of copper oxide copper sulphide oxide में कन्वर्ट हो जाए। तो इसको Cu2 में कन्वर्ट कर दिया जाता है, अलॉन्ग विद टू SO2 निकल जाता है। फिर जब वन थर्ड कॉपर सल्फाइड बच गया है तो उस वन थर्ड कॉपर सल्फाइड के साथ इस कॉपर ऑक्साइड को रिएक्ट करने देते हैं। अभी जो कॉपर ऑक्साइड है और सल्फाइड है ये बन जाता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और ये कॉपर सल्फाइड बन जाता है रिड्यूसिंग एजेंट।
ठीक है, तो ये कॉपर सल्फाइड और कॉपर ऑक्साइड है, यहाँ पे इन दोनों का रिएक्शन हो जाता है और हमें शराफत से मिल जाता है कॉपर और साथ में सल्फर डाइऑक्साइड। तो this is what we call as auto reduction और सेल्फ रिडक्शन। ये बेसेमर्स कन्वर्टर में किया जाता है, इसे बेसेमराइजेशन प्रोसेस भी कहते हैं। ये कॉपर और लेड के लिए यूज किया जाता है। तो that is what we have is auto reduction. अब हम बात करते हैं एक चीज की जिसे कहते हैं ellingham diagram. Ellingham diagram temperature dependence बताता है of the stability of the compound. Most often हम इसको ऑक्साइड के लिए यूज करते हैं। तो ये भी कह सकते हो कि ellingham diagram स्टेबिलिटी बताता है, ये बता देता है affinity of an element towards oxygen with change in temperature. ये बता देता है कि जैसे जैसे आप टेम्परेचर चेंज करते चले जाते हो किसी एलिमेंट की एफिनिटी टुवर्ड्स ऑक्सीजन किस तरीके से चेंज होती चली जा रही है। तो यहाँ पर यह है ellingham diagram. इस ellingham diagram के अंदर ये वाला ग्राफ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैग्नीशियम का। मैग्नीशियम का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट अपने ग्रुप में सबसे कम है, इस वजह से एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर यह बॉयल होना शुरू हो जाता है। देखो हमारे पास ग्राफ है H, H, M G liquid plus O two, half O two gives us M G O. ठीक है, ये सॉलिड है, ये गैशियस है। इस रिएक्शन में हाफ मोल ऑफ गैस का चेंज है, लेकिन अगर हमने मैग्नीशियम को ले लिया गैशियस और फिर हमारे पास है half O two gaseous to give M G O solid. एक बात का ध्यान रखना, मैग्नीशियम ऑक्साइड का मेल्टिंग पॉइंट 2850 डिग्री सेल्सियस है, तो ये मेल्ट होने वाला नहीं है। लेकिन मैग्नीशियम यहाँ पे वेपर फेज में आ गया, तो यहाँ पर minus one, one by one by two का चेंज आ जाता है, तो एकदम से स्लोप चेंज हो जाती है और मैग्नीशियम ऑक्साइड की स्टेबिलिटी काफी कम हो जाती है। यहाँ ये कहना इंपॉर्टेंट है कि इस टेम्परेचर, ये जो पॉइंट ए मार्क किया हुआ है, इस टेम्परेचर के नीचे मैग्नीशियम एल्यूमिनियम ऑक्साइड को एल्यूमिनियम में कन्वर्ट कर सकता है, लेकिन अगर मैं इस टेम्परेचर के ऊपर की बात करूँ तो एल्यूमिनियम मैग्नीशियम ऑक्साइड को मैग्नीशियम में कन्वर्ट कर सकता है। तो यहाँ पर हमारे पास ये होता है कि मैग्नीशियम का ऑक्सीडाइजिंग टेंडेंसी ये चेंज हो जाती है। लो टेम्परेचर पे मैग्नीशियम ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, लेकिन हाई टेम्परेचर पे एल्यूमिनियम उससे ज्यादा रिड्यूसिंग एजेंट हो जाता है। और यहाँ पे अगर इस ग्राफ को देखोगे तो कहीं ना कहीं कार्बन भी मैग्नीशियम को रिड्यूस कर पाता है। तो ये कहा जाता है कि सिलिकॉन के लिए जब हम बात करते हैं तो सिलिकॉन को कभी लो टेम्परेचर पे सिलिकॉन डाइऑक्साइड को मैग्नीशियम सिलिकॉन में कन्वर्ट कर सकता है, लेकिन हायर टेम्परेचर पर सिलिकॉन मैग्नीशियम को मैग्नीशियम डाइऑ-, मैग्नीशियम ऑक्साइड से मैग्नीशियम में कन्वर्ट कर सकता है। तो this Ellingham diagram gives us the relative stability of the oxide with temperature. अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि सिर्फ एक ग्राफ है जो नीचे की तरफ आ रहा है और वो ग्राफ है कार्बन solid plus half O two gaseous giving carbon monoxide gaseous. सिर्फ यही एक ग्राफ है जिसका जो नीचे की तरफ आ रहा है, मतलब कि कार्बन मोनोऑक्साइड अकेला ऐसा ऑक्साइड है जिसकी स्टेबिलिटी टेंपरेचर बढ़ने के साथ-साथ बढ़ती है। बाकी हर ऑक्साइड की स्टेबिलिटी टेंपरेचर बढ़ने के साथ-साथ कम हो जाती है। तो यहां पर जितने भी मेटल्स हैं इन सबका पॉजिटिव स्लोप है, तो जितनी किसी स्टेबिलिटी ऑक्साइड की होती चली जाएगी वो उतना नीचे होता चला जाएगा। Greater is the gap between any two lines, यानी कि जितना गैप बढ़ता चला जाएगा दो लाइन में, नीचे वाला उतना स्ट्रॉन्गर रिड्यूसिंग एजेंट है, वो ऊपर वाले को उतनी ही आसानी से रिड्यूस कर पा रहा है। तो ये तो हमने देख ही लिया है कि मेटलिक ऑक्साइड की स्टेबिलिटी टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ डिक्रीज होती चली जाती है, और सिल्वर ऑक्साइड और मर्करिक ऑक्साइड को तो हम बड़े आराम से सिर्फ हीट से मेटल में कन्वर्ट कर पाते हैं। तो that is what we have as the stability of the oxides. ठीक है, तो पॉजिटिव स्लोप मेटल ऑक्साइड का ये बताता है कि इनकी स्टेबिलिटी टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ डिक्रीज करता जा रहा है, और ये डिक्रीज क्यों कर रहा है? क्योंकि फ्री एनर्जी चेंज की वैल्यू पॉजिटिव होती चली जा रही है। सडन चेंज जो मैग्नीशियम के साथ होता है वो ये बता रहा है कि एकदम से वो ज्यादा अनस्टेबल हो गया, वो मैग्नीशियम का बॉइलिंग पॉइंट है। ठीक है, अच्छा इसके लिमिटेशन क्या है? ये स्पीड नहीं बता सकता रिएक्शन की कि कितनी आसानी से कितनी स्पीड से होगा, और अगर एक से ज्यादा ऑक्साइड पॉसिबल है किसी और के लिए तो ये दोनों में से किसी ये नहीं बता पाएगा कि कौन सा ऑक्साइड बन रहा है। ओके, अब एक छोटी सी बात है कि थर्मोडायनेमिकली तो फीजिबल है, लेकिन मैग्नीशियम को एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्शन करने के लिए यूज नहीं किया जाता। वो इसलिए नहीं किया जाता क्योंकि एल्यूमिनियम के एक्सट्रैक्शन में टेम्परेचर बहुत ज्यादा चाहिए होता है, और वो बहुत ज्यादा टेम्परेचर में पता चलता है कि एल्यूमिनियम खुद अपने आप में मैग्नीशियम से ज्यादा स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट बन गया है, तो इसलिए एल्यूमिनियम के एक्सट्रैक्शन में यूज नहीं किया जाता। Reduction of metal oxide easier है क्योंकि मेटल अगर लिक्विड में हो तो मेटल लिक्विड फॉर्म में इजीली सेपरेट हो जाएगा, सेपरेट आउट, और इजीली सेपरेट आउट होगा तो इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होता जाएगा क्योंकि आप प्रोडक्ट को रिमूव करते चले जा रहे हैं। ठीक है, हमारे पास 109 वॉचिंग है और यहां पर हमारे पास सिर्फ 149 लाइक्स हैं। जल्दी जल्दी लाइक बढ़ाइए, लेट्स हैव इट 200 लाइक्स। अब हम बात करेंगे extraction of iron from its oxide. तो ये हमारे पास एक छोटा सा एनिमेशन है ब्लास्ट फर्नेस का। So we have the small animation of blast furnace, लेकिन ब्लास्ट फर्नेस का हम अच्छे वाले डायग्राम की बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे थर्माइट प्रोसेस की। जब हम थर्माइट प्रोसेस की बात करते हैं तो थर्माइट प्रोसेस के अंदर हमारे पास जो रिएक्शन हो रहा है, यहां पर हमारे पास है एल्यूमिनियम जिसे हम रिएक्ट करवा देते हैं Fe2O3 के साथ, और इसको इग्नाइट कर दिया जाता है मैग्नीशियम रिबन के साथ या फिर बेरियम पेरोक्साइड डाल के इसको किसी तरीके से इग्नाइट कर दिया जाता है। जब इग्नाइट कर दिया जाता है तो ये बना देता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड और साथ में बना देता है आयरन। अब ये जो आयरन बना है ये मोल्टन स्टेट में है, तो इसको आराम से इसमें से निकाल कर जहाँ भी डालना होता है डाल देते हैं। ये थर्माइट प्रोसेस यूज किया जाता है फॉर वेल्डिंग। थर्माइट प्रोसेस का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इसको कितना ही छोटा और कितना ही बड़ा बनाया जा सकता है। You can make it as big as you want, as small as you want. तो थर्माइट प्रोसेस छोटे से अमाउंट के लिए भी यूज किया जा सकता है, बड़े अमाउंट के लिए भी यूज किया जा सकता है। मोस्टली ये छोटे अमाउंट के लिए यूज किया जाता है, और छोटा अमाउंट भी कितना जिसने कि हम वेल्ड कर सकें। ये पोर्टेबल है, तो पोर्टेबल सिर्फ वेल्डिंग के लिए यूज किया जाता है। और हाँ, thermite process is not use to create iron, ये यूज किया जाता है टू क्रिएट मोल्टन आयरन। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास के एम एन ओ फोर है, थोड़ा सा के एम एन ओ फोर डाल देते हैं, बेरियम पेरोक्साइड डाल देते हैं और उसके अंदर एल्यूमिनियम डाल देते हैं। साथ ही साथ एल्यूमिनियम और आयरन ऑक्साइड का रिएक्शन होता है, ये स्टील वूल मेल्ट हो जाती है, यहाँ से थर्माइट प्रोसेस में मोल्टन आयरन बाहर निकल जाता है। चलिए अब बात करते हैं extraction of iron and we talk about the blast furnace के पूरे के पूरे रिएक्शन के बारे में, पूरे डायग्राम के बारे में। जब हम ब्लास्ट फर्नेस की बात करते हैं तो ब्लास्ट फर्नेस के अंदर सबसे पहले यहाँ पर एक हॉट एयर का ब्लास्ट डाला जाता है। ये हॉट एयर के ब्लास्ट से जो ऊपर से कार्बन गिर रहा है वो कार्बन जल जाता है, तो कार्बन जलकर बना देता है कार्बन डाइऑक्साइड, और यहाँ पर यह आ जाता है कंबशन जोन। कंबशन जोन का टेम्परेचर सबसे ज्यादा है। अब जब ये एयर ऊपर उठती है, जो हॉट एयर है ये ऊपर उठती है, तो ये जाती है फ्यूजन जोन में। ऊपर से जो आयरन गिर रहा है उसको मेल्ट करते हैं यहाँ पे फ्यूजन जोन में। अब एक बात का ध्यान रखना, जैसे जैसे ये एयर ऊपर उठती जा रही है सारे के सारे रिएक्शन जो हो रहे हैं वो एंडोथर्मिक रिएक्शन है। ठीक है, as air moves up endothermic reaction are taking place, endothermic reaction take place. ठीक है, तो जैसे जैसे एयर मूव करती जा रही है ऊपर एंडोथर्मिक रिएक्शन होते चले जा रहे हैं। क्लियर? तो ये ऊपर चल रहा है, एंडोथर्मिक रिएक्शन हो रहे हैं, और साथ ही साथ सबसे पहले होता है फ्यूजन जोन जहाँ पे आयरन मेल्ट होता है, उसके ऊपर है स्लैग फॉर्मेशन जोन। यहाँ पर हमारे पास जो फ्लक्स है, यानी कि the substance which we add to facilitate the extraction, वो है calcium carbonate. Calcium carbonate decompose करके बना देता है कैल्शियम ऑक्साइड और साथ में बना देता है SiO2। ठीक है, तो अब ये जो स-, ए, और साथ में बना देता है कार्बन डाइऑक्साइड।
तो ये बना देता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो calcium carbonate gives calcium oxide plus carbon dioxide. Now ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है ये इंप्योरिटी यानी कि सिलिका के साथ रिएक्ट करके बना देता है कैल्शियम सिलिकेट। ये जो कैल्शियम सिलिकेट बना है इसे कहा जाता है स्लैग। ठीक है, ये कैल्शियम कार्बोनेट है, इसे कहते हैं फ्लक्स, और ये जो सिलिका है इसे कहते हैं गेंग। ठीक है, तो ये यहाँ पर इस तरीके से रिमूव हो जाता है और ये जो स्लैग बना है it floats on the surface of the molten metal. ये मोल्टन मेटल के सरफेस पे फ्लोट करता है जहाँ से इसको निकाल लिया जाता है। ये तो स्लैग फॉर्मेशन है। फिर रिडक्शन के अंदर हमारे पास जो रिएक्शंस हैं ये सारे के सारे रिएक्शन है। Fe2O3 carbon monoxide के साथ रिएक्ट करके Fe और कार्बन डाइऑक्साइड बना देता है। So this is what we have a zone of reduction. तो सबसे पहले हमारे पास है जोन ऑफ कंबशन, फिर उसके बाद आता है जोन ऑफ ऑफ, फिर हमारे पास आ जाता है फ्यूजन जोन, फिर है स्लैग फॉर्मेशन जोन, फिर है रिडक्शन जोन और फिर है जोन ऑफ मॉइस्चर रिमूवल। तो इस तरीके से ये सारे के सारे रिएक्शन होते चले जाते हैं ब्लास्ट फर्नेस में, और ये ब्लास्ट फर्नेस कॉन्टिन्यूअसली वर्क करता चला जाता है, ये रुकता नहीं है। जो आयरन बनता है यहाँ पर जैसे Fe2O3 है, इसको रिएक्ट करवा दिया हमने 3 कार्बन मोनोक्साइड के साथ और हमें मिल गया Fe plus three CO2। इसे कहा जाता है स्पॉन्जी आयरन। ठीक है, क्योंकि ये पोरस आयरन है, क्योंकि इसमें से सारा का सारा ऑक्सीजन निकल गया है। ये spongy iron zone of fusion में जाकर मेल्ट हो जाता है और हमें यहाँ पे मोल्टन आयरन मिल जाता है। इस मोल्टन आयरन को निकाल के हम मोल्ड्स में डाल देते हैं और जो मोल्ड्स के अंदर डालते हैं उन मोल्ड्स के अंदर ये एक रेड कलर का पूरा का पूरा बन जाता है एक स्पीसी जिसे बोला जाता है पिग्स। तो this is what we call as pig iron. तो ये हमारे पास सारे के सारे रिएक्शन है जो एक्सट्रैक्शन ऑफ आयरन में चलते हैं। Clear? Iron obtained from the blast furnace contains 4% carbon. इसमें 4% कार्बन है, कार्बन है, इसको, उसको पिग आयरन बोला जाता है। इस पिग आयरन को जब मेल्ट करते हैं तो कुछ amount of carbon iron oxide के साथ रिएक्ट करके कंज्यूम हो जाता है, तो इसके अंदर कार्बन की कंटेंट थोड़ा सा कम हो जाता है। It has content near about 3% carbon. तो पिग आयरन को मेल्ट करके जब कास्ट करते हैं तो उसको बोला जाता है कास्ट आयरन। ये काफी हार्ड है और ब्रिटल है, तो कहीं पर भी हार्ड सब्सटेंस बनाने होते हैं, हथौड़ी बनानी होती है या हमें वेट्स बनाने होते हैं, तो वहाँ पे कास्ट आयरन यूज किया जाता है। फिर उसके बाद हमारे पास है wrought iron. Wrought iron is the purest form of iron which is obtained. इसके अंदर कार्बन की कंटेंट मिनिमम होती है, शायद होती ही नहीं है। तो this is what we have is commercial iron, और इसको कास्ट आयरन से प्रिपेयर किया जाता है by oxidising impurities. Reverberatory furnace के अंदर हेमेटाइट के साथ, यानी कि हेमेटाइट क्या है, Fe2O3, Fe2O3 के साथ इस कार्बन को कंज्यूम कर लिया जाता है, तो सारा का सारा कार्बन कंज्यूम हो जाता है और ये Fe में कन्वर्ट हो जाता है, और साथ ही साथ सारा का सारा कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड में कन्वर्ट होकर बाहर निकल जाता है। तो this is what we have as purest form of iron. इसके अंदर रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ कार्बन या दूसरे मेटल्स को डाल के इसको स्टील में कन्वर्ट कर दिया जाता है। चलिए अब हम बात करते हैं कॉपर की। एज सच हम कॉपर के एक्सट्रैक्शन की बात कर चुके हैं, लेकिन फिर से बात कर लेते हैं। कॉपर का जो एक्सट्रैक्शन होता है that is done by auto reduction. तो कॉपर पायराइट्स को पहले क्रश किया जाता है, छाना जाता है, छानने के बाद उसको froth flotation से कंसंट्रेट कर देते हैं। कंसंट्रेट करने के बाद उसको रिवर्बरेटरी फर्नेस के अंदर डाला जाता है इन प्रेजेंस ऑफ एयर। पहले रोस्ट किया जाता है, जहां पे सल्फर सल्फर डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, आर्सेनिक आर्सेनिक ट्राइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, और copper pyrites copper sulphide iron sulphide और SO2 में कन्वर्ट हो जाते हैं। साथ ही साथ यहां पर एक और चीज होती है कि फिर इसको सिलिका और कोक के साथ रोस्ट किया जाता है, लेकिन यहां पे सिलिका और रोस्ट कोक की जरूरत नहीं है, यहां पे हम ऑटो रिडक्शन यूज कर सकते हैं। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात, बाकी तो मैंने आपको बेसेमराइजेशन बता दिया है, लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि कॉपर के एक्सट्रैक्शन में सिलिका इज द फ्लक्स, इसके अंदर जो इंप्योरिटी है वो iron oxide is the impurity, और ferrous silicate becomes the slag. तो यहां पे फेरस सिलिकेट स्लैग बन जाता है। ठीक है, जो कॉपर हमें मिलता है that is called blistered copper. यहां पे देखो कॉपर ऑक्साइड और कॉपर सल्फाइड रिएक्ट करके दिस इज ऑटो रिडक्शन. ठीक है, जो कॉपर हमें मिलता है that is what we call as blistered copper और बेसेमराइज्ड कॉपर। इस बेसेमराइज्ड कॉपर को इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग से रिफाइन कर लेते हैं, जिसमें हमारे पास एनोड के ऊपर इंप्योर कॉपर होता है, कैथोड के ऊपर प्योर कॉपर होता है, इलेक्ट्रोलाइट कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है। प्योर कॉपर कैथोड पर डिपॉजिट हो जाता है और जो इंप्योरिटीज है वो एनोड के नीचे आ जाती है एज एनोड मड। इस इंप्योरिटीज को बेच दिया जाता है और इसको बेचने के बाद सारा का सारा कॉस्ट कवर हो जाती है, थोड़ा सा प्रॉफिट भी हो जाता है क्योंकि इस एनोड मड के अंदर सिल्वर, गोल्ड, प्लैटिनम जैसे मेटल्स हैं। ओके, इज दैट क्लियर? तो ये है हमारे पास ब्लिस्टर्ड कॉपर, ये है हमारे पास कॉपर। तो that is what we have as extraction of copper. इसी तरीके से हम जिंक ऑक्साइड की भी बात कर सकते हैं। जिंक ऑक्साइड का जो रिडक्शन है वो कोक से होता है, लेकिन जिंक ऑक्साइड को पहले अगर हमारे पास जिंक सल्फाइड है तो हम सल्फाइड को पहले froth flotation से कंसंट्रेट कर लेते हैं, जिंक ऑक्साइड को फिर कार्बन से रिड्यूस करके जिंक बना लेते हैं। अच्छा, जिंक को सेपरेट कर लेते हैं by distillation. Zinc is what we know as the volatile metal. ठीक है, तो zinc is a volatile metal. Now this is what we have as again thermite process.
अब सवाल यह है कि गिब्स एनर्जी वैल्यू से बहुत ज्यादा फीजेबल है, बहुत ज्यादा फेवरेबल, लेकिन रूम टेम्परेचर पे नहीं होता क्योंकि इसको एक्टिवेशन एनर्जी काफी चाहिए होती है। तो इसलिए ये रिएक्शन रूम टेम्परेचर पर नहीं होते क्योंकि उनको एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए होती है। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल प्रिंसिपल्स। इलेक्ट्रोकेमिकल प्रिंसिपल्स का मतलब यह है सीधे सीधे इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन। इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन किसका करते हैं? एल्यूमिनियम का करते हैं। एल्यूमिनियम को कार्बन से रिड्यूस नहीं किया जा सकता क्योंकि एल्यूमिनियम कार्बन के साथ रिएक्ट करके एल्यूमिनियम कार्बाइड बना देता है, और दूसरी बात टेम्परेचर बहुत ज्यादा चाहिए होगा। तो यहां पर जो प्रोसेस यूज किया जाता है that is what we call as Hall Heroult's process. Hall Heroult's process के अंदर हमारे पास है कैथोड, कैथोड हमारे पास है carbon cathode, and we have the carbon anode as well. तो यहां पे हमारे पास स्टील वेसल है जिसके ऊपर कार्बन लाइनिंग है। यहां पे जो इलेक्ट्रोलाइट है दैट इज 95% क्रायोलाइट, ठीक है, 95% क्रायोलाइट है। यहां पे इसके अंदर कैल्शियम फ्लोराइड भी है। तो क्रायोलाइट और कैल्शियम फ्लोराइड का मिक्सचर है जो कि 95% और हमारे पास सिर्फ 5% एल्यूमिना है। तो हम ये कह सकते हैं कि जब हम हॉल हेराउल्ट प्रोसेस की बात कर रहे हैं ना, तो हम एक्चुअली एल्यूमिना को क्रायोलाइट में डिसॉल्व कर देते हैं, सॉल्युबल करने के बाद उसको रिएक्ट करवाते हैं। अब एक बात का ध्यान रखो कि जब हम इलेक्ट्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन की बात करते हैं तो वहां पे फ्लक्स का रोल क्या है। ये बात क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है कि फ्लक्स का क्या रोल है। इलेक्ट्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन के अंदर फ्लक्स का पहला रोल है to reduce the melting point of ore. ये पहला काम है, to reduce the melting point of ore. और दूसरा, to make it more electrically conducting, ठीक है, इसको इलेक्ट्रिकली कंडक्टिंग बनाना इस फ्लक्स का काम है, यानी कि इसका मेल्टिंग पॉइंट कम करता है और इसको इलेक्ट्रिकली कंडक्टिंग बनाता है। तो ये है इस फ्लक्स का काम। और फ्लक्स क्या है? क्रायोलाइट प्लस कैल्शियम फ्लोराइड या फिर फ्लोराइट, ठीक है, ये काम करता है। और दूसरी बात, यहां पे एल्यूमिनियम मोल्टन होकर हमारे पास सेपरेट हो जाता है। और साथ ही साथ एक और बात का ध्यान रखना कि जैसे जैसे एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्ट होता चला जाता है, ये जो कार्बन इलेक्ट्रोड है ये भी कंज्यूम होते चले जाते हैं। तो धीरे धीरे इन कार्बन इलेक्ट्रोड्स को भी हमें रिप्लेस करना पड़ता है। हर एक किलो एल्यूमिनियम के लिए आधा किलो कार्बन कंज्यूम हो जाता है। तो दैट इज व्हाट हैपन्स। तो यहां पे कार्बन इलेक्ट्रोड भी कंज्यूम हो रहे हैं in the extraction of aluminium.
तो यहां पर हमारे पास है ऑक्सीडेशन रिडक्शन, हमारे पास ये हो गया है। अब हम बात करेंगे purification of the metal which has been extracted. जब हम प्यूरिफिकेशन ऑफ द मेटल की बात करते हैं तो हमारे पास अलग-अलग मेथड्स हैं। डिस्टिलेशन है, लिक्वेशन है, electrolysis, zone refining, vapour phase refining और क्रोमेटोग्राफिक मेथड्स। हर मेटल के लिए हर मेथड का इस्तेमाल नहीं किया जाता, जो मेथड सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है वो इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि अगर हम डिस्टिलेशन की बात करें, distillation is used for low boiling metal like zinc, mercury और यहां पर कैडमियम भी हो सकता है। तो जिंक, मर्करी और कैडमियम को हम डिस्टिलेशन से प्योरीफाई कर देते हैं। इंप्योर मेटल को इवेपोरेट करते हैं और उसको सडन कूलिंग करके एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो सिंपल सी है, लो बॉइलिंग मेटल के लिए यूज किया जाता है। और यहां पर इंप्योरिटी का जो वेपर बॉइलिंग पॉइंट है वो मेटल से काफी ज्यादा होता है। तो this is used when impurity have a higher boiling point than the metal. फिर हमारे पास है एक प्रोसेस जिसे हम कहते हैं liquation process. Liquation process use किया जाता है for the low melting point metal, जैसे कि टिन है, इसको टिन के लिए यूज किया जा सकता है, लेड के लिए यूज किया जा सकता है। तो टिन और लेड के लिए लिक्वेशन प्रोसेस यूज कर लिया जाता है। ठीक है, तो यहां पर हमारे पास इसके अंदर इसको मेल्ट किया जाता है, इंप्योरिटीज पीछे रह जाती हैं और प्योर मेटल आगे निकल जाता है। This is the sloping hearth. Sloping hearth यानी कि स्लोप करती हुई एक भट्टी है जिसके अंदर इसको हीट कर दिया जाता है। तो that is what we have as the liquation process. फिर हमारे पास है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग, जो मेनली कॉपर के लिए यूज किया जाता है। अच्छा, इस इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग के अंदर जो पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने वो ये, एनोड इज इंप्योर कॉपर, ठीक है, एनोड इज इंप्योर कॉपर। दूसरा, कैथोड इज प्योर कॉपर, ठीक है। तीसरा, इलेक्ट्रोलाइट इज कॉपर सल्फेट, ठीक है। Fourth point, anode is consumed, ठीक है। फिफ्थ, कैथोड बिकम्स थिक, ठीक है। छठा पॉइंट, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, concentration of electrolyte, electrolyte does not change. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। And seventh, impurities are collected as anode mud. ठीक है, ये जो सात पॉइंट है, इन्हीं सात पॉइंट में से क्वेश्चन बनता है इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के लिए, कॉपर की इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के लिए। इंप्योरिटीज में क्या है वो तो हमें पता है, इसके अंदर प्रेशियस मेटल्स है, इस वजह से इस इंप्योरिटी को बेच के सारा का सारा कॉस्ट कवर हो जाती है। So that is what we have as the electrolytic refining which is used for copper. And like करना बंद कर दिया है आपने, 177 पे हमारी लाइक्स रुक गई हैं। Let's make it more than 200, जल्दी जल्दी करो, 114 वाचिंग है। ओके, तो यहां पर हमारे पास इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के सारे के सारे पॉइंट्स आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं जोन रिफाइनिंग की। Zone refining is based on the principle that impurities are more soluble in the molten metal and not in solid. तो ये इसका प्रिंसिपल है जोन रिफाइनिंग का। तो जोन रिफाइनिंग में क्या करते हैं, हमारे पास मेटल का रॉड है, उस मेटल के रॉड को हम धीरे धीरे हीट करते चले जाते हैं। इसको वैसे मैं नॉर्मली ऐसे बनाना प्रेफर करता हूं कि हमारे पास सीधा सीधा ये मेटल रॉड है, इस मेटल रॉड के ऊपर हमने एक सर्कुलर हीटर लगा दिया है। सर्कुलर हीटर हमारे पास इस तरीके से है, ये सर्कुलर हीटर है, ठीक है। इस सर्कुलर हीटर से इस रॉड को just above the melting point heat कर दिया जाता है। Just above the melting point heat करके इसको आगे मूव कर देते हैं, तो मोल्टन जोन आगे बढ़ता चला जाता है। तो मोल्टन जोन के साथ साथ इंप्योरिटी भी बढ़ती चली जाती है। एंड फाइनली सारी की सारी इंप्योरिटीज यहां कलेक्ट हो जाती हैं। बार बार इसको मूव करते हैं, सारी इंप्योरिटी यहां कलेक्ट करते हैं, इसको काटते हैं और फेंक देते हैं। तो that is how we get the molten zone. और ये हमने बात की जोन रिफाइनिंग की। अब हम बात करेंगे vapour phase refining. Vapour phase refining के अंदर हम मेटल को कन्वर्ट कर देते हैं उसके एक वोलाटाइल कंपाउंड में और उसको फिर डिकम्पोज करके प्योर मेटल ऑब्टेन कर लेते हैं। तो यहां पर हमारे पास दो कंडीशंस है विच मस्ट बी सेटिस्फाइड। पहली कंडीशन तो ये मेटल का एक वोलाटाइल कंपाउंड बनना चाहिए जो एक अवेलेबल रिएजेंट के साथ बन जाना चाहिए। दूसरा, volatile compound should be easily decomposable so that recovery is easy. अब जोन इस वेपर फेज रिफाइनिंग की जब हम बात करते हैं तो हमारे पास दो प्रोसेस है। पहला प्रोसेस है Mond's process. Mond's process is was used, अब तो खैर ये ऑब्सोलीट हो चुका है, अब तो इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग यूज करते हैं निकल के लिए, पर पहले Mond process was used to refine nickel. Nickel की रिफाइनिंग के अंदर करते ये हैं कि निकल को रिएक्ट किया जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड से, नियर अबाउट साठ सत्तर डिग्री पे, साठ सत्तर अस्सी डिग्री पे इसको रिएक्ट किया जाता है, तो निकल, निकल कार्बोनाइल बना देता है। Nickel carbonyl is covalent volatile substance. अब इस कोवेलेंट वोलेटाइल सब्सटेंस को फर्दर 150 डिग्री सेल्सियस पे, 150 पौने दो सौ डिग्री सेल्सियस के ऊपर फिर से डिकम्पोज कर दिया जाता है। इनफैक्ट करीबन 250 डिग्री सेल्सियस के ऊपर इसको डिकम्पोज कर दिया जाता है into nickel and carbon monoxide. Carbon monoxide को वापस यूज कर लेते हैं, निकल सेपरेट होता चला जाता है। ध्यान रखना रिएक्टेंट भी निकल है, प्रोडक्ट भी निकल है, क्योंकि हम इसको रिफाइन कर रहे हैं, रिएक्ट नहीं। तो that is what we have is Mond's process. And then we have Van Arkel's method for refining zirconium और टाइटेनियम। यहां पर इसके लिए यूज किया जाता है कि आयोडाइड इनका वोलाटाइल है। अच्छा, इसको जब डिकम्पोज करते हैं तो ये टंगस्टन फिलामेंट पे डिकम्पोज किया जाता है। तो this is used to obtain very pure small amount of zirconium and titanium. So this is what we have as vapor phase refining process. Then we have something like chromatographic methods. Chromatographic methods में कोई भी रीजन हो सकता है, लेकिन ये यूज किया जाता है to separate lanthanoids and actinoids. तो लैंथेनॉइड और एक्टिनॉइड जिनकी आपस की प्रॉपर्टीज बहुत सिमिलर हैं, उनको सेपरेट करने के लिए कॉलम क्रोमेटोग्राफी या क्रोमेटोग्राफिक मेथड्स यूज किए जाते हैं। अब ये किसी भी प्रॉपर्टी पे बेस्ड हो सकते हैं, ये बेस्ड हो सकते हैं उनकी जो है let us से बेसिक कैरेक्टर पर बेस्ड हो सकते हैं, उनकी डेंसिटी पे बेस्ड हो सकते हैं। नॉर्मली लैंथेनॉइड्स के अंदर बेसिक कैरेक्टर में ही थोड़ा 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 डिफरेंस आता चला जाता है, उसी के बेसिस पे लैंथेनॉइड्स को सेपरेट कर लिया जाता है, अदरवाइज और कोई डिफरेंस ज्यादा है नहीं। तो इसलिए हमें क्रोमेटोग्राफिक मेथड्स यूज करने पड़ते हैं to separate the lanthanoids and actinoids. So these are the methods and this is a rapid revision of the chapter called metallurgy. So इसी के साथ हमने metallurgy चैप्टर को समाप्त किया है और हमारे पास अभी भी 194 लाइक्स हैं। बेटा लाइक्स को जल्दी जल्दी इंक्रीज कीजिए, चैप्टर खत्म हो गया, आपका पूरा रिवीजन हो गया। अब आप एनसीईआरटी लेकर उसको आराम से पढ़ लीजिए, सारी की सारी चीजें समझ आ जाएंगी, क्वेश्चंस कर लीजिए, चैप्टर खत्म हो जाएगा, आपका हो गया। एक दिन के अंदर आराम से एक चैप्टर खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो जल्दी जल्दी कीजिए, इंक्रीज कीजिए हमारे लाइक्स को। अब हम बात कर सकते हैं थोड़ा बहुत यूजेस ऑफ मेटल्स की। मेटल ऑफ मेटल का यूज मैं आपको क्या बताऊं, एल्यूमिनियम, कॉपर, जिंक, आयरन, ये सबसे ज्यादा यूज होने वाले मेटल है। इनफैक्ट इनमें सबसे ज्यादा एल्यूमिनियम, कॉपर और आयरन का यूज है। जिंक ऑफकोर्स अलॉयज बनाने के लिए यूज किया जाता है। एल्यूमिनियम तो आपको हर जगह दिखता ही है। कॉपर का यूज है हमारे पास, वायर्स हैं, एलॉयज हैं, सारे के सारे यूज किया जाता है। गैल्वेनाइजिंग जिंक बहुत यूज होता है। गैल्वेनाइज आयरन पाइप जिंक के लिए बनते हैं क्योंकि जिंक उसको कोरोजन से बचा देता है। साथ ही साथ जितने भी हमारे पास बैटरीज हैं, जो वन टाइम यूज सेल है, उसमें जिंक यूज होता है।
ये हमारे पास आ जाता है। तो these are the various changes. और अब मंडे टू वेडनेसडे हमारे पास है 4 PM to 5 PM Sachin sir biology पढ़ाते हैं। और एक बात का ध्यान रखना, Monday to Wednesday it is for 2021 and 2022 students, ठीक है। ये 4 टू 5 PM Sachin sir biology पढ़ा रहे हैं, 5 टू 6 PM Mahendra sir physics पढ़ा रहे हैं और 6 टू 7 PM मैं केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूं। और इस केमिस्ट्री में क्या चल रहा है अब हमारा मोल कंसेप्ट। तो जिसने मोल कंसेप्ट पढ़ना है वो जरूर आए। और मोल कंसेप्ट के अंदर we have just finished off what the mole is, हमने सबके मोल्स की बात की है और अब हम तो पता करेंगे कैसे मोल्स निकालने हैं और साथ ही साथ हम करेंगे कंसंट्रेशन यूनिट्स। जब हम 7 पीएम की बात करते हैं तो 7 पीएम है crash course. Crash course is for 2020। आप देख ही सकते हैं आपकी इसकी स्पीड कितनी है। एक चैप्टर नियर अबाउट एक दिन में खत्म हो जाता है, मैक्सिमम 2 या 3 दिन ले लेता है, 2 या 3 दिन मुश्किल से लेता है, 2 दिन में खत्म हो जाता है। तो यहां पर स्पीड काफी ज्यादा है। यहाँ पे प्रदीप सर बायोलॉजी पढ़ा रहे हैं 7 टू 8 पीएम, इंद्रजीत सर फिजिक्स पढ़ा रहे हैं 8 टू 9 पीएम और मैं पढ़ा रहा हूं केमिस्ट्री 9 टू 10 पीएम में, ठीक है। तो यहां पर अब कल का क्या चैप्टर होगा, कल से शुरू हो रही है organic chemistry. So tomorrow onwards we have organic chemistry. ध्यान रखिएगा, we are going to start with the some basic concepts, isomerism वगैरह की बात करेंगे और आगे बढ़ते चले जाएंगे। थर्सडे टू सैटरडे हमारे पास ट्वेल्थ है, यानी कि ये है 2021 वालों के लिए, ठीक है। ओके क्लियर? <laughs> नहीं बेटा, मैं कोई गाना नहीं सुनाता। यहां पर चलें तो यहां पे 2021 वालों के लिए 4 टू 5 पीएम हमारे पास सचिन सर हैं बायोलॉजी में, यहां पे 5 टू 6 पीएम महेंद्र सर हैं फिजिक्स और 6 टू 7 पीएम मैं हूं केमिस्ट्री। और यहां पे हम कर रहे हैं सॉल्यूशन चैप्टर। सॉल्यूशन चैप्टर का लास्ट क्लास होगी and it would be over. यहां पर हमारे पास है 7 टू 8 पीएम, ये फिर से 2020 वालों के लिए है। Pradeep sir biology 8 to 9 PM, Inderjeet sir physics 9 to 10 PM, मैं केमिस्ट्री ले रहा हूं। This is what we have as the crash course. Now getting a bit further, Unacademy subscription आपको बता ही चुका हूं, 1 मंथ का 2020 वालों के लिए है, 12 मंथ्स का 2021 वालों के लिए है और 24 मंथ्स का 2022 वालों के लिए है। And the use the code AV live, AV live code use कीजिए एंड हमारे साथ जुड़ जाइए। एवी लाइव कोड यूज करने से क्या होगा, you are going to attach with the team, you are going to get 10% discount and मुझे थोड़ी सी खुशी मिलेगी। So let's get along further. हमारे पास है नीट। अब यहां पे ये जो कोड है आप उसको यूज करके जेई अटैच कर सकते हैं, 9th और 10th use कर सकते हैं, 11th और 12th का भी कोर्स कर सकते हैं। तो कोई भी कोर्स करना चाहिए, हर कोर्स के लिए सेम कोड यूज हो जाएगा। तो इसको जो अभी आपने किया उसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी थोड़ी देर में पीडीएफ अपलोड हो जाएंगे, डाउनलोड कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जुड़े रहिए। और याद रखिएगा कोड इज एवी लाइव।
And here I am Anoop Vashisht. एक चैप्टर आज फिर हमने समाप्त किया, समाप्त किया, फिनिश नहीं, उसको खत्म नहीं किया है, हमने उसको कंप्लीट किया है। तो कंप्लीट किया है, अब इमीडिएटली आप थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिए, सारा का सारा चैप्टर ओवर हो जाएगा। एवी लाइव कोड याद रखिएगा, जुड़िए हमारे साथ, मिलते हैं अगली क्लास में। Bye bye, good night.